रानो चिड़िया कहानी। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में रानो नामक एक छोटी सी चिड़िया रहती थी। रानो की एक खासियत थी, वह बहुत ही बुद्धिमान और समझदार थी। वह गांव के सभी लोगों की प्रिय थी। गांव में एक आदत थी कि हर वर्ष एक चिड़िया प्रतियोगिता होती थी। इस प्रतियोगिता में गांव की सभी छोटी बड़ी उम्र के लोग भाग लेते थे। इस साल भी प्रतियोगिता का आयोजन हुआ और रानो ने भी इसमें भाग लिया। प्रतियोगिता का मुख्य उद्देश्य था कि जो भी चिड़िया सबसे उच्च ऊंचाई तक उड़कर लौटती, वही विजेता होती। सभी चिड़ियाओं की तैयारी बहुत अच्छी थी, पर रानो की तैयारी और भी अद्भुत थी। प्रतियोगिता के दिन सभी चिड़ियाएं ऊंचाई को पाने के लिए उड़ने लगी। पहले आई चिड़िया बहुत ज्यादा ऊंचाई तक पहुंच गई, लेकिन फिर रानो उड़ी। रानो ने बुद्धिमत्ता से उड़कर एक ऊंचाई तक पहुंचा और उसे पार कर लिया। देखते देखते रानो ने सभी चिड़ियाओं को पीछे छोड़ दिया और वह विजेता घोषित की गई। गांव के सभी लोग रानो की उपलब्धि को बड़ी खुशी से स्वीकार करते हुए उसे बधाई देते रहे। रानो ने इस प्रतियोगिता में अपनी बुद्धिमत्ता और साहस का प्रदर्शन किया और सभी को हैरान कर दिया। वह न सिर्फ ऊंचाई तक पहुंची, बल्कि उसने गांव की गर्वशीली परंपरा को भी आगे बढ़ाया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि किसी भी समस्या का सामना करने के लिए हमें साहस और समझदारी की आवश्यकता होती है। रानो ने यह साबित किया कि छोटे से आकार के बावजूद हम अगर अपनी मेहनत, बुद्धिमत्ता और साहस का सहारा लेते हैं तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं। रानो ने अपने साथी चिड़ियाओं को प्रेरित किया और उन्हें सिखाया कि वे भी अपनी मेहनत और बुद्धिमत्ता का उपयोग करके कुछ अद्वितीय कर सकते हैं। इस प्रकार रानो ने न केवल अपने लिए बल्कि अपने परिवार और समुदाय के लिए भी एक उज्ज्वल भविष्य बनाया।